हाय फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपका अपना चैनल Exam Format पर। दोस्तों आज हम लोग shri Madan Mohan Mandir- Boreya का जो लेख है उसका MCQ देखेंगे, ठीक है। अभी इससे पहले इसका जस्ट कुछ देर पहले मॉर्निंग में, अ, इसका जो विस्तृत विश्लेषण किया गया है, तो जो नहीं देखे होंगे जाकर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ से जाकर देखिए या फिर playlist में जाकर देख सकते हैं। shri Madan Mohan Mandir- Boreya के बारे में विस्तृत वर्णन किया गया, वहाँ पे एक्सप्लेनेशन किया हुआ है। उसके बाद ही टेस्ट लगाया जाएगा तो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है दोस्त। और जो हमारे चैनल पर नए आए उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ पे नागपुरी भाषा साहित्य की संपूर्ण तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट कराई जा रही है। तो वीडियो डालते ही आपके पास लिंक का नोटिफिकेशन जितना जल्दी जल्दी आ सके, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है दोस्त। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। यहाँ पे यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन कलेक्शन किया गया है, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि एक भी क्वेश्चन को स्किप ना करें। पहला है, तारक हिंदू मठ दरवाजा दरवाज छड़ दिवाली ढाई से गाय का रक्त पियाए ब्राह्मण मारले खत्या गुरु मारले खत्या तकर है देवल कथन का ले लिखल लिखवाल जाए है। ये जो सेंटेंस दिया हुआ है, कथन दिया हुआ है, जो कि ये क्यों लिखवाया गया था, तो आप लोग अगर स्टोरी पढ़े होंगे और सुबह जो लेक्चर दिया गया है उसको देखे होंगे तो आप लोगों को समझ में आ चुका होगा कि क्यों ये लिखवाया गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन चार ऑप्शन दिया हुआ, तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि ये ऑप्शन को आप लोग अपना माइंड मन में आंसर देते चलिएगा, लास्ट में कमेंट करके बताइएगा कि आपका कितना सही हुआ, ठीक है। आपसे अगर उम्मीद करते हैं कि मतलब जो भी वीडियोज़ बना रहे हैं तो उसका कम से कम आप लोग फीडबैक दीजिए। तो वीडियोज़ अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलें, और सब अगर वीडियो अच्छा ख़राब लगे, कुछ पसंद नहीं आया तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं कि यहाँ पे वीडियोज़ में ये कमी रह गई है, आपका फीडबैक का स्वागत रहता है, ठीक है दोस्त। तो सबसे पहले यहाँ पर ऑप्शन देखते हैं कि ये जो कथन लिखाया गया है क्यों लिखाया गया है। बुरा नज़र से बचाए ले, पूजा करे ले, मंदिर तोड़े से बचाए ले, या मंदिर से को ऐसे में कोई नहीं आवे इसलिए, तो क्यों ये लिखाया गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा दोस्त। उम्मीद करता हूँ आप सही जवाब दिए होंगे। मंदिर तोड़े से बचा लिए लिखाया गया था। कहा है कि उस टाइम मुसलमान लोग का, अर्थात कि मुसलमानी मुगल साम्राज्य का वहाँ पे शासन था और बहुत सारा मंदिर लोग को तोड़ा जा रहा था, जिसकी वजह से यहाँ पे लिखाया गया था। ये एक क्रिया के रूप में लिखाया गया था, क्रिया अर्थात कि श्राप के रूप में, कि अगर कोई मंदिर मुस्लिम तोड़ेगा तो उसको सुअर खाने के बराबर श्राप मिलेगा, और जो कोई हिंदू अगर तोड़ दिया तो उसको गाय का, गाय का हत्या करना और उसको खून पीने के बराबर श्राप मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, shri Madan Mohan Mandir- Boreya लेख में बाल गोपाल का मूर्ति कौन धातु से बनाल जाए है। यहाँ पे कितना अच्छा क्वेश्चन है दोस्त कि जो shri Madan Mohan Mandir- Boreya लेख है उसमें जो गो-, बाल गोपाल का जो मूर्ति है वो मूर्ति को किस चीज़ से बनाया गया है। तो ऑप्शन है सोना, पीतल, अष्टधातु या तांबा। तो आप लोग से इसीलिए बोलते हैं बार बार कि आप लोग स्टोरी पढ़िए, और दूसरा बात जब लेक्चर आता है स्टोरी का तो उसको देखिए। अभी तक चार घंटा हो गया, मात्र सौ हंड्रेड प्लस स्टूडेंट देखे हैं उसको। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप लोग देखिए, उसके बाद टेस्ट लगाइएगा तो ज़्यादा बेटर, ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस रहेगा। और नाइन्टी प्लस अगर एट कम से कम 85 प्लस अगर नागपुरी में नहीं लाइए तो <clears throat> उधर जीएस पेपर में आप लोग को ओवरलोड हो जाएगा। इसलिए रिक्वेस्ट है कि नागपुरी में जितना ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स उठाने की कोशिश करिए। उसके लिए आपसे बार बार बोलते हैं कि कम से कम कहानी को 20 बार पढ़ के जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे श्री मदन मोहन बोड़िया लेख है, उसमें बाल गोपाल का मूर्ति को कौन धातु से बनाया गया है, तो आप लोग सही आंसर दे रहे हैं, पीतल धातु से यहाँ बनाया गया था इसको, ठीक है, पीतल से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 3, shri Madan Mohan Mandir Boreya के बनने में कितने वर्ष का समय लागलक? ये क्वेश्चन आपका तो जेएसएससी का जीएस पेपर में पूछा जाता है, अप्रोक्स आपका ये दरोगा में पूछा गया था ये क्वेश्चन कि ये, ये मंदिर बनाने में कितना समय लगा था, तो 30 साल, 20 साल, 15 साल या 17 साल। तो इसके बारे आप मनीष रंजन का जो झारखंड बुक उसमें भी पढ़े होंगे कि ये 17 साल में बना था, हाँ, 17 साल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 4, shri Madan Mohan Mandir Boreya कतई फुट छड़ दिवाली कर बीच मंदिर आ है, जिसमें कितना फुट जो मन, ये मंदिर है वो कितना फुट छड़ दिवाली कर बीच में ये मंदिर बना हुआ है, जो कि बीच बुक में दिया हुआ है 10। ये स्टार जो है ना दोस्त, ये स्टार मल्टीप्लाई है, ठीक है। तो दस, अ, टेन मल्टीप्लाई सिक्सटी फाइव या दस, अ, दस गुनी पैंसठ, पंद्रह गुनी साठ, बीस गुनी सत्तर या बारह गुनी साठ, तो कितना में है दोस्त? <coughs> तो यहाँ पे आप लोग उम्मीद करते हैं कि आंसर दे चुके होंगे। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, दस इंटू सिक्सटी फाइव, दस गुनी पैंसठ, ये, ये सही है। हाँ, क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं, shri Madan Mohan Mandir Boreya में साल 1989 में केकर मूर्ति स्थापित होलक। कितना अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन रहेगा। और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर जिसको भी pdf प्राप्त करना होगा तो टोटल नागपुरी का, अ, पूरा कंप्लीट pdf दोस्त, कंप्लीट pdf, कंप्लीट pdf पूरा नागपुरी MCQ का complete chapter wise complete pdf आपको मात्र 500 में प्रोवाइड किया जा रहा है। ये 30 मार्च तक के लिए आपका ऑफर है, 30 मार्च के बाद आपका 600 हो जाएगा, ठीक है, 600 हो जाएगा 30 मार्च के बाद। इसलिए जिसको लेना है वो ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर है 7903239076, ठीक है। और जो Test Series इनरोलमेंट है उन लोगों के लिए 350 में टोटल, अ, मिल जाएगा, ठीक है दोस्त। तो इसका परफेक्ट आंसर क्या है कि shri Madan Mohan Mandir Boreya में साल 1989 में केकर मूर्ति स्थापित होलक। तो किसका मूर्ति स्थापित हुआ था दोस्त? 1989 में। ईयर आपको बहुत जरूरी याद करना है, ईयर याद करिएगा। तो इसमें श्री राधा कृष्ण जी का मूर्ति स्थापित हुआ था, हाँ, श्री राधा कृष्ण का इसका मूर्ति स्थापित हुआ था 1989 में। क्वेश्चन पूछ सकता है श्री, श्री राधा कृष्ण का मूर्ति कब स्थापित हुआ था, ये क्वेश्चन पूछ देगा, इधर से या इधर से, कोई ये क्वेश्चन पूछ सकता है, ध्यान दीजिएगा। 1989 में राधा कृष्ण का, राधा कृष्ण का स्थापित, स्थापित कब हुआ? 1989 में, या 1989 में किसका स्थापित हुआ? तो राधा कृष्ण का, ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है, ध्यान देते चलिएगा। हाँ, क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं, यहाँ पे तारक हिंदू मठ दरवाज छरदेवाली, तारक हिंदू मठ दरवाज छरदेवाली ढाहे से गाय का रक्त पियाए, ब्राह्मण मारले खतिया गुरु मारले खतिया तकर है देवल क्रिया के कौन लिखवाए है। पिछले बार कौन कहानी से लिया गया था या काहे लिया गया, क्यों लिखवाया गया था वो पूछा गया था, और इस बार कौन लिखवाया है उसके बारे में पूछा गया है। तो दोनों अलग अलग है। हाँ, कौन लिखवाया गया दोस्त? वीरभद्र दास, पांडे श्री दलपति राय, श्री जानकी रामदास या श्री लक्ष्मी नारायण तिवारी। कौन लिखवाया है? तो आप लोग को दो सेकंड का टाइम दिया गया, बिल्कुल एकदम सही जवाब दिए हैं, श्री लक्ष्मी नारायण तिवारी जी लिखवाए थे मंदिर को हिफाजत करने के लिए। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, श्री मदन, अ, मदन मोहन मंदिर का चीज़ के बनाला है? जो मंदिर बना हुआ है ये किस चीज़ का बना हुआ है? तो ये बंदा पत्थर, संगमरमर, ईंट या मिट्टी से, किस चीज़ से बना हुआ है दोस्त? तो अगर आप लोग वीडियो देखे होंगे या पढ़े होंगे तो आप लोग जानते ही होंगे कि पत्थर से बना हुआ है ये मंदिर, पत्थर से। यहाँ पे स्पेशल बुक में लिखा हुआ था कि पत्थर का मंदिर बनल है, हेठे सुपरे छज्जा छज-, छज्जा बज्जा सब पटाल है। ये आप लोग को याद हो चुका होगा कि ये चीज़ लिखा हुआ पत्थर से बना हुआ है। ध्यान दीजिएगा, वहाँ पे मूर्ति जो है वो संगमरमर से बना हुआ था, और ये म-, मूर्ति संगमरमर से कौन बन-, बनवाए थे? तो गंगा प्रसाद बुधिया इसको मंगा के ये स्थापित कराए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, कते तारीख के श्री कृष्ण मूर्ति चोरी भे गलक? कितना जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्त, कितना शानदार, कितना खूबसूरत क्वेश्चन है। ऐसे ही क्वेश्चन बिल्कुल पूछेगा। तो कितना तारीख को ये मन-, मूर्ति चोरी हुआ था? कृष्ण, श्री कृष्ण जी का, राधा कृष्ण जी का मूर्ति जो चोरी हुआ था उसमें से <clears throat> श्री कृष्ण जी का कब हुआ था? तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे, तिरपन, पाँच अगस्त उन्नीस सौ तिरपन, पच्चीस दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन और दो जनवरी उन्नीस सौ तिरपन। टोटल उन्नीस सौ तिरपन है। कंफ्यूज कर देगा, हल्का सा भी टफ कर दिया तो, तो आप लोग को याद रखना पड़ेगा हर हाल में। इसका परफेक्ट आंसर क्या है? तो आप लोग एकदम सही जवाब दे रहे हैं, पाँच सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को हुआ है। पाँच सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को, पाँच सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को, हाँ, पाँच सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, रांची कर सोनार पीतर कर कौन मूर्ति बनालक और उ उके मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा सहित स्थापित करल गेलक। यहाँ पे बोल रहे हैं कि रांची का जो सोनार है, सोनार अर्थात सोना चांदी जो कारोबार करता है ये सोनार जाति वही, तो उन पीतर का, पीतर अर्थात पीतल का कौन सा मूर्ति बनाया था, कौन सा मूर्ति बनाया था और उसको वही मूर्ति को प्राण प्रतिष्ठा के साथ स्थापित किया गया था। को, किसका मूर्ति को? राधिका रानी का, बाल गोपाल कृष्ण मूर्ति, राधा कृष्ण का, किसका मूर्ति को प्राण प्रतिष्ठा के साथ स्थापित किया गया था बोलिए? तो यहाँ पे सोनार जो था वो पीतर का जो कृष्ण जी का मूर्ति था, कृष्ण जी का मूर्ति उसको स्थापित किए थे, हाँ उसको बनाए थे पीतर का। जब चोरी हो गया था और चोरी होने के बाद उसको नदी में फेंका मिला था, तो उसके बाद जो एक सोनार था वो कृष्ण जी का पीतल का मूर्ति बना के उसके प्राण प्रतिष्ठा करके स्थापित किया था।
उम्मीद करता है आपको समझ आ रहा होगा और आप लोग से अच्छा परफॉर्म कर रहे होंगे। और दोस्तों आप लोग का टेस्ट सीरीज चल रहा है, आज रात नौ साढ़े नौ बजे के आसपास आप लोग का टेस्ट सीरीज का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। और जिसको भी नए टेस्ट सीरीज में इनरोल होना है, जिनको भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना है, उनसे रिक्वेस्ट है कि आप 7903239076 इस नंबर पर कॉल करके आप प्राप्त जानकारी हासिल कर सकते हैं, क्योंकि आपका उनतीस मार्च से टेस्ट सीरीज स्टार्ट होने वाला है न्यू बैच का, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। केकर मूर्ति तोड़ के नदी में फेंकल पावल गलक, कितना अच्छा क्वेश्चन है। तो इसमें एक चीज़ है, इसमें ऑप्शन थोड़ा सा सही नहीं सेट हो पाया है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग ऑप्शन सेट कर लीजिएगा। तो किसका मूर्ति तोड़ नदी में फेंकल पाया गया? बाल गोपाल, राधिका रानी, राधा कृष्ण या श्री कृष्ण। तो किसका? तो बाल गोपाल जी का भी पाया गया था और श्री कृष्ण जी का भी, ठीक है। तो दोनों का पाया गया था नदी में फेंका हुआ, नदी में फेंका हुआ, हाँ दोनों का पाया गया था। किसका किसका? तो बाल गोपाल और श्री कृष्ण दोनों का नदी में। लास्ट में बाल गोपाल को फेंका गया था, ठीक है। तो दोनों का पाया गया है, हाँ नदी में दोनों का पाया गया था नदी में। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं दोस्त। श्री गंगा प्रसाद बुधिया नाम का सेठ कहाँ का रहने वाला रहे? गंगा प्रसाद जी ये कहाँ का रहने वाले थे? रांची का, Boreya का, खूंटी का, गुमला का, कहाँ के रहने वाले थे? जो कि इस संगमरमर का मूर्ति मंगवाए थे और वहाँ पे बैठाए थे मंदिर में। तो कहाँ के रहने थे? रांची के, Boreya, खूंटी, गुमला। तो बिल्कुल सही जवाब दिए कि रांची के रहने वाले थे दोस्त, रांची के रहने वाले थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। रांची के सुनार कौन साल में कृष्ण मूर्ति का प्राण प्रतिष्ठा करवालक? अभी देखिए हम लोग कि अगर सोनार जो जो मन, ए, पीतल का मूर्ति बनवाए थे तो कौन साल बनवाए थे? अबर अबर देखिए जबरदस्त एक एक लाइन का क्वेश्चन बना हुआ है दोस्त, एक एक लाइन का, एक एक लाइन का बना हुआ है। पिछले बार क्या पूछा गया था कि पीतल का किसका मूर्ति था, इस बार क्या है कि, कि कौन साल बनवाया बनाया था ना। उन्नीस सौ सत्तावन से अंठावन के बीच, उन्नीस सौ अंठावन से सत्तावन के बीच, उन्नीस सौ अंठावन से उनसठ के बीच, उन्नीस सौ उनसठ से उन्नीस सौ साठ के बीच। तो कब ये बनवाया गया था? तो बिल्कुल याद कर लीजिएगा, एकदम दिमाग एकदम हर हाल में याद कर लीजिएगा उन्नीस सौ अंठावन से उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच, उन्नीस सौ अंठावन से उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच। यहाँ पे अठारह सौ भी मिल जाएगा आपको ऑप्शन, अगर छकाने का रहेगा अगर प्लान तो। तो उन्नीस सौ अंठावन से उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच ये चीज़ हुआ है। हाँ, जो सोनार पीतल का मूर्ति कृष्ण जी का बनवा के प्राण प्रतिष्ठा कराए थे, तो उन्नीस सौ अंठावन से उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। रांची का सेठ श्री गंगा प्रसाद बुधिया कैसन मूर्ति मंगवा के स्थापित करवा ले? देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है। कैसा मूर्ति स्थापित करवाए थे मंगा के? पीतल का, पत्थर, अष्टधातु, संगमरमर, किसका?
दो सेकंड टाइम दिया जा रहा है। बिल्कुल एकदम सही जवाब है, संगमरमर का था, संगमरमर का गंगा प्रसाद बुधिया। नमो शानदार है ना जी, तो संगमरमर का मंगा दिया था जबरदस्त, ठीक है, संगमरमर का है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं दोस्त, केकर मूर्ति अष्ट धातु का बनल रहे? किसका मूर्ति अष्ट धातु का है? अष्ट धातु मतलब कि आठ तरह का मेटल धातु से बना हुआ, जैसे पीतल, तांबा, पीतल, तांबा, सोना, चांदी, लोहा, एल्युमिनियम, ये सब का मतलब कंपोज मिश्र मिश्रित ये सब करके और धातु बनाया, सॉरी मूर्ति बनाया गया था आठ तरह का, तो उसको अष्ट धातु बोला गया, आठ धातु का। तो केकर मूर्ति अष्ट धातु का था? कृष्णा, राधा, लक्ष्मी, राम, तो किसका था? तो कृष्णा और राधा जी का था, दोनों का था। आठ धातु का बना हुआ जो राधा कृष्ण का मूर्ति था ना जी, तो दो ठो मूर्ति था, कृष्णा और राधा का मूर्ति दोनों का। हाँ, तो ये ऑप्शन थोड़ा सा देख लीजिएगा, तो किस केकर मूर्ति अष्ट धातु का बना रहा है, तो कृष्णा और राधा का। क्वेश्चन नंबर हम लोग फिफ्टीन देखते हैं दोस्त, श्री मदन मोहन मंदिर लेख देवल अनुसार ई मंदिर जाए ले कय गो डहरा है? कितना खूबसूरत क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन पूछ देगा, डायरेक्ट नहीं दिया है कय रोड है, लेकिन बताया गया है। तो कै गो रोड है? दो गो, तीन गो, चार गो, एगो, तो कै गो है? बिल्कुल सही जवाब, दो ठो है, दो ठो रोड। एगो टैगोर हिल होते चिरौंदी साइड से ना एगो बनता है जो बताया गया है, भंडार कोना होते करते बताया था पाँच मील दूरी में। और एक ठो और किधर से, तो एगो है आपका सीआईपी जो पागल खाना है कांके में, उसका पिछुआरी अर्थात पीछे साइड से, तो दो रोडवा है, तो दो गो। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं, मदन मोहन मंदिर Boreya के बने के बेरा के केकर राज रहे? जब ये मंदिर बन रहा था तो उस टाइम किसका राज्य था? क्रिश्चियन का, सिख का, हिंदू का या मुसलमानी का? तो किसका था दोस्त? बार बार बताया जा रहा है और वहाँ पे लिखा हुआ भी था कि अगर हिंदू मंदिर को तोड़ेगा तो वो गाय का गाय का खाने के बराबर रहेगा, गाय का हत्या करने के बराबर रहेगा, और मुसलमान अगर मंदिर को तोड़ेगा तो सुअर के खाने के बराबर रहेगा। तो किसके टाइम ये चीज़ था? तो मुसलमानी अर्थात कि मुगल शासन काल था इस टाइम। हाँ, मदन मोहन Boreya मंदिर मुसलमानी शासन था उस टाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, श्री मदन मोहन मंदिर लेख कर लेखक कौन है? के देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है, कुछ नहीं छूट रहा है। तो श्री मदन मोहन मंदिर लेख कर लेखक कौन है? के प्रफुल्ल कुमार राय, डॉक्टर सरयू महतो, मनोहर महंती, रामउचित सिंह। किसका है? तो डॉक्टर सरयू महतो है दोस्त, डॉक्टर सरयू महतो है, सरयू महतो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं, कौन बटे से ढुकल से मंदिर कर चौतरफा चबूतरा कर ऊपर खुला ठाव पर पत्थर में खोदल है? देखिए ऐसे आप क्वेश्चन पूछ देगा फंस जाइएगा बेटा। देख रहे हैं ना, कौन बट से अर्थात कि कौन बटे मतलब किस तरफ, हाँ कौन बटे मतलब किस तरफ से, ढुकल मतलब घुसने से, मंदिर के चौतरफा चबूतरा मतलब चारों ओर का चबूतरा के ऊपर खुला स्थान पत्थर में लिखा हुआ किस टाइप से घुसने से मिलता है? दक्षिण सीढ़ी से, सीढ़ी मतलब सीढ़ी, हाँ सीढ़ी, सीढ़ी, तो दक्षिण का सीढ़ी से, पश्चिम सीढ़ी से, पूरब सीढ़ी से या उत्तर सीढ़ी से? तो बताइए, तो बताइए तो किधर से?
तो पूरब साइड का सीढ़ी से घुसिएगा तो पूरब साइड का सीढ़ी से घुसने से खो-, खोदल मिलता है पत्थर में, ये आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं, Boreya गांव कर जागीर के के देवल गेलक? ये Boreya गांव था, उसका जागीर किसको दिया गया था? तो किसको दिया गया था? वीरभद्र दास, श्री जानकी रामदास, लक्ष्मी नारायण तिवारी और श्री बंसी दास। तो किसको दिया गया था दोस्त? तो एकदम सही है, लक्ष्मी नारायण तिवारी दिया गया था, जो कि बाद में मंदिर बना के और क्या कर दिया था मंदिर को, देवता को सुपुत्र कर, अ, अ, सुपुत्र कर दिया था देवता लोग को, अ, ताकि वो एक आम आदमी का अर्थात कि जनमानस का वो मंदिर यूज में आ जाए बोल के। तो इसको जो जागीर गा-, Boreya गांव को जागीर मिला था वो लक्ष्मी नारायण तिवारी को, यही, अ, shri Madan Mohan Mandir का निर्माण कराए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 20 नंबर, shri Madan Mohan Mandir कौन मिस्त्री बनालक? देखिए ये क्वेश्चन बिल्कुल पूछेगा एग्जाम हॉल में, और यहाँ भी पूछ दिया गया कौन बनाया था। अनिरुद्ध, गोपाल, वीरभद्र, लक्ष्मी नारायण, कौन बनालक? हाँ बिल्कुल धोखा मत खाइएगा, ये बनवालक है तो ये नहीं है, ये बनवाया था, बनाया ये था अनिरुद्ध, ये मिस्त्री था अनिरुद्ध, अनिरुद्ध नाम का मिस्त्री इसको बनवाया था, ठीक है, अनिरुद्ध नाम का मिस्त्री, ये सही है। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं दोस्त। पूरब बटे कर सीढ़ी से ढुकले मंदिर के चबूतरा ऊपर खुला ठाव जे है हुआ का लिखल है? जो पूरब साइड जो सीढ़ी से जो घुसते हैं तो वहाँ पे जो खुला ठाव में जो पत्थलवा में लिखल था तो वहाँ पे का लिखल था बोलिए? श्री राम संवत सत्य संवत 1722 या बैसाख सुदी दसवीं राजनीसा, क्या लिखा हुआ है? बिल्कुल सभे लिखा हुआ है, सब, सब लिखा हुआ है। हाँ वर्णन किया गया है कब बना है कब नहीं बना है, सब के बारे। तो उधर से पूरब साइड घुसने पे यही लिखा हुआ मिलेगा। 22 देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22, लेख कर अनुसार केकर मूर्ति अष्ट धातु कर बना नहीं जाए है। ऐसे देखिए क्वेश्चन में एग्जाम हॉल में क्या गलती होता है, अक्सर जो नई को छूट जाता है हम लोग से और क्या पढ़ लेते हैं, लेख अनुसार केकर मूर्ति अष्ट धातु कर बनाल जाए है। किसके साथ ये गलती नहीं होता होगा, अक्सर सबके साथ होता है गलती, किसी के साथ कोई नहीं बोलता होगा मेरे साथ गलती नहीं होता है। अक्सर धोखा खाता है स्टूडेंट ऐसे ही कि लेख अनुसार केकर मूर्ति अष्ट धातु कर बनल जाए पढ़ लेगा फट और मार देगा धाम सा इधर कृष्णा राधा फलाना ढकना मार देगा, लेकिन यहाँ पे क्या है, नहीं है, किसका बना हुआ नहीं है। और घर में का बोलेगा अरे यार नहीं लिखल रहो और हम देखने ही नहीं सके और हम किसका बनाया हुआ पढ़ लिए, देखो तो हम्म, हम्म, ये तो नहीं था, वो आंसर होता, नहीं लिखा हुआ तो उसको हम देखने ही नहीं सके, ऐसा कर होता है। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि, अ, क्वेश्चन को बहुत बेहतरीन तरीका से आराम से पढ़ा करिएगा। नागपुरी में ऐसे भी 3 घंटा बहुत होता है, आप लोग 1 घंटा में 100 क्वेश्चन बना के बैठ जाइएगा। तो किसका बना हुआ नहीं है, राम जी का कृष्ण मूर्ति बना हुआ नहीं है, ठीक है, अष्ट धातु के बाद बाकी राधा कृष्ण का बना हुआ है। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, मंदिर बनने की शुरुआत कब भेलक? अब मंदिर बनने का शुरुआत कब हुआ? कब हुआ था? 1722, 1622, 1725, 1739। तो कब हुआ था <coughs> शुरुआत? तो बिल्कुल हाँ, एकदम सही टाइम 1622 में हुआ था, बैसाख सुदी दशमी के टाइम से 1622 में। ये आंसर सही है, याद रखिएगा। कब बनना स्टार्ट हुआ था? तो 1622 में बनना स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 24, मंदिर का दरवाजा और छड़ दिवाली कब बनाल गेलक? मंदिर का जो दरवाजा है और छड़ दिवाली जो कब बनाया गया था? बोलिए कब बनाया गया था मंदिर दरवाजा छड़ दिवाली? 1745, 1855, 1739, 1725। मतलब ये कब कंप्लीट हो गया बन के? तो कब हुआ था? बिल्कुल सही दो, दोस्त एकदम सही जवाब दिए हैं, 1739 में ये बना था, 1739 में, हाँ 1739 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मंदिर कर दरवाजा और छड़दीवाली लागिन कतई दान मिलक। देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंप्लीट है, यहाँ पे क्या क्वेश्चन एक्चुअली होना था यहाँ पे कि मंदिर का पूरा निर्माण में कितना पैसा लगा था, ठीक है। इसको आप लोग अपने साइड से कंप्लीट कर लीजिएगा कि मंदिर का दरवाजा जो दरवाजा छड़दीवाली और कंप्लीट मंदिर के निर्माण में कितना पैसा लगा था वो पूछा है यहाँ पे। चौदह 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 हजार <clears throat> चौदह न, एक लाख चालीस हजार एक सैकड़ा हजार दस हजार लाख एक लाख चालीस हजार एक रुपया, चौदह हजार एक रुपया या चौदह चालीस रुपया, कितना लगा था दोस्त? तो हाँ बिल्कुल सही पता है कि 17 साल और 14,001 रुपया लगा था, जो कि लिखा हुआ है वहाँ पे स्पेशल कि अभी के टाइम में कई गुना लगता। 26 देखते हैं, मंदिर के छड़दीवाली के भीतर उपस्थित इंदिरा है, उके कौन बनवाल है? कितना अच्छा क्वेश्चन है कि मंदिर का जो छड़दीवाली है था कि बाउंड्री के अंदर जो एक कुआं है, इंदिरा माने कुआं होता है, याद कर लीजिएगा दोस्त, इंदिरा माने कुआं होगा, इंदिरा गांधी मत सोच लीजिए, इंदिरा मतलब कुआं है, उसको कौन बनवाया है, कुआं है कौन बनवाया है? श्री लक्ष्मी नारायण तिवारी, श्री शरण नारायण तिवारी, श्री गंगा प्रसाद बुधिया, श्री दलपति राय। कौन बनवाया है दोस्त? तो ये मंदिर बनवाए हैं, ये मूर्ति को बनवाए थे, संगमरमर का संगमरमर का मूर्ति को स्थापित करवाया थे श्री गंगा प्रसाद बुधिया जो रांची के सेठ थे। श्री नारायण नाथ तिवारी, सॉरी श्री शरण नारायण तिवारी, श्री शरण नारायण तिवारी ये बनवाए थे, ये श्री शरण नारायण तिवारी ये इंदिरा बनवाए थे कुआं को। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, उन्नीस सौ अंठावन से उन्नीस सौ उनहत्तर केकर मूर्ति मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा सहित स्थापित करल गेलक? किसका को उन्नीस सौ अंठावन से उनसठ में किसका मूर्ति को प्राण प्रतिष्ठा सहित स्थापित किया गया? किसका मूर्ति को दोस्त बोलिए? श्री कृष्ण, बाल गोपाल, राधा, श्री राम, किसका? जवाब दीजिए। एकदम सही जवाब, एकदम सही जवाब, श्री कृष्ण जी का मूर्ति को, श्री कृष्ण जी का मूर्ति को स्थापित किया गया था प्राण प्रतिष्ठा के साथ। किसका? सोनार बनवाया था पीतल का। 28 देखते हैं, दूसरी बार मंदिर में चोरी कब होलक? कितना अच्छा क्वेश्चन है, बोलिए, देखिए पूरा याद करना पड़ेगा। तो दूसरी बार मंदिर में चोरी कब हुआ था? एक सेकेंड यार।